हेलो दोस्तों, lucent gk के निचोड़ के इस वीडियो में आपका welcome है दोस्तों। तो ये वीडियो का तीसरा पार्ट है दोस्तों। इससे पहले भी दो पार्ट बनाए जा चुके हैं दोस्तों, उनमें सौ सौ क्वेश्चन आपसे डिस्कस किए गए थे। इसमें भी आपसे सौ क्वेश्चन डिस्कस किए जाएंगे दोस्तों। तो इस प्रकार से आपको मिलने वाले हैं दोस्तों तीन सौ निन्यानवे क्वेश्चन आपको मिलने वाले हैं पूरे चार पार्ट में दोस्तों। तो पूरे के पूरे चार पार्ट आप देखिए दोस्तों, और ये आने वाले सभी एग्जामों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट साबित होने वाले हैं, क्योंकि सभी सेलेक्टेड क्वेश्चन है और प्रीवियस ईयर एग्जामों के अंदर पूछे जा चुके हैं दोस्तों। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज की वीडियो। क्वेश्चन है, विक्टोरिया झील अवस्थित है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, पूर्वी अफ्रीका में स्थित है विक्टोरिया झील। दालें किसका एक अच्छा स्रोत है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, प्रोटीन का अच्छा स्रोत है दालें। नेक्स्ट है, किस देश ने सत्ताईसवां सुल्तान अजलान शाह कप जीता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, जो ऑस्ट्रेलिया देश है उसने जीता है सत्ताईसवां Sultan Azlan Shah cup. Next है, भारत में अंकलेश्वर किसके उत्पादन के लिए जाना जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, पेट्रोलियम पदार्थों के उत्पादन के लिए जाना जाता है अंकलेश्वर भारत में। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के लिए मसौदा तैयार करने वाली प्रारूप समिति का अध्यक्ष कौन था? तो इसका करेक्ट आंसर है option number C, doctor Bhimrao Ambedkar थे। नेक्स्ट है, अभिनव भारत नामक अंग्रेज विरोधी संगठन की स्थापना की थी। तो इसका करेक्ट आंसर है option number B, V D Savarkar ने की थी अभिनव भारत नामक अंग्रेजी विरोधी संगठन की स्थापना। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है, पुष्टि मार्ग के दर्शन की स्थापना किसने की? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, वल्लभाचार्य ने की थी पुष्टि मार्ग के दर्शन की स्थापना। नेक्स्ट है, किण्वन की क्रिया से कौन सी गैस निकलती है? तो इसका करेक्ट आंसर है option number B, carbon dioxide gas निकलती है किण्वन की क्रिया से। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राज्य सरकार को ग्राम पंचायत के संगठन का निर्देश देता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, जो अनुच्छेद चालीस है उसके द्वारा दिया जाता है राज्य सरकार को ग्राम पंचायत के संगठन का निर्देश। नेक्स्ट है, ब्रह्म समाज किस सिद्धांत पर आधारित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, एकेश्वरवाद सिद्धांत पर आधारित है ब्रह्म समाज। नेक्स्ट है, मृदा अपरदन रोका जा, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, वन रोपण के द्वारा रोका जा सकता है मृदा अपरदन को। नेक्स्ट है, नल सरोवर पक्षी अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, गुजरात राज्य में स्थित है नल सरोवर पक्षी अभ्यारण्य। नेक्स्ट है नेक्स्ट है विश्व मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, प्रत्येक साल 10 दिसंबर को मनाया जाता है विश्व मानवाधिकार दिवस के रूप में। नेक्स्ट है भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में संवैधानिक उपचारों का अधिकार दिया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद 32 में दिया गया है संवैधानिक उपचारों का अधिकार। नेक्स्ट है किसी वस्तु से संबंधित जानकारी पतली एवं मोटी रेखाओं से बनी आकृति में संग्रहित की जाती है, इन रेखाओं को कहा जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, इसे बार कोड कहा जाता है। जब किसी वस्तु की जानकारी पतली और मोटी रेखाओं के अंदर संग्रहित की जाती है तो इसे बार कोड कहा जाता है। नेक्स्ट है पालघाट दर्रा निम्नलिखित में से किन दो राज्यों को जोड़ता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, केरल और तमिलनाडु राज्य को जोड़ने का कार्य करता है पालघाट दर्रा। नेक्स्ट है भारतीय संविधान के किस भाग में संघीय व्यवस्थापिका का उल्लेख है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, जो भाग पाँच है उसमें संघीय न्यायपालिका का उल्लेख है। नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के अनुसार वित्त वर्ष 2017-2018 में भारत की आर्थिक वृद्धि दर क्या रही थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, 7.2% रही थी भारत की आर्थिक वृद्धि दर। नेक्स्ट है ऋग्वेद में कुल कितने मंडल है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, मंडलों की संख्या 10 है ऋग्वेद में। नेक्स्ट है मानव अमाशय की पाया जाने वाला अम्ल है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, बिल्कुल करेक्ट है, एच सी एल बोले तो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल पाया जाता है मानव अमाशय में। नेक्स्ट है वर्ष 2028 में ओलंपिक खेलों का आयोजन किस शहर में किए जाने की घोषणा आईओसी द्वारा की गई है? तो इसका करेक्ट आंसर है option number C, Los Angeles में आयोजित किए जाएंगे ओलंपिक खेल 2028 में। नेक्स्ट है न्यूटन मीटर मात्रक है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ऊर्जा का मात्रक है न्यूटन मीटर। नेक्स्ट है देवेंद्र झाझरिया का संबंध किस खेल से है? तो इसका करेक्ट आंसर है option number D, javelin throw से संबंधित है देवेंद्र झाझरिया। नेक्स्ट है सियाचिन ग्लेशियर भारत के किस राज्य में स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ये जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित है सियाचिन ग्लेशियर। नेक्स्ट है खेतड़ी किसके लिए प्रसिद्ध है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, तांबा उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है खेतड़ी, जो कि झुंझुनू में स्थित है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान किसने बनाया था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट है, जो संविधान सभा है उसने बनाया था भारतीय संविधान को। नेक्स्ट है, क्लोरोफॉर्म का IUPAC नाम है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट है, टेट्रा ट्राइक्लोरोमीथेन होता है क्लोरोफॉर्म का जो IUPAC नाम है वह ट्राइक्लोरोमीथेन होता है। नेक्स्ट है, देवदास उपन्यास के रचनाकार है। तो इसका करेक्ट आंसर है option number A Sharat Chandra Chattopadhyay है देवदास उपन्यास के रचनाकार। नेक्स्ट है, भूस्थिर उपग्रह की पृथ्वी से ऊंचाई होती है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट है, छत्तीस हजार किलोमीटर होती है जो भूस्थिर उपग्रह है उसकी पृथ्वी से ऊंचाई। नेक्स्ट है, विटामिन ई का रासायनिक नाम है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए टोकोफेरोल होता है विटामिन ई का रासायनिक नाम। हाल ही में किस देश के निर्माण, फार्मा और शिक्षा सहित विभिन्न क्षेत्रों में 36 अरब डॉलर निवेश के इकतीस सहमति पत्र पर हस्ताक्षर किए? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ये मलेशिया के साथ में हुआ है ये समझौता। नेक्स्ट है, राज्य का ध्वज बनाने के लिए सुझाव देने हेतु किस राज्य में एक समिति गठित की गई? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, कर्नाटक राज्य में एक समिति गठित की गई थी। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान में कुल कितने भाग है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, भागों की संख्या 22 है भारतीय संविधान में। नेक्स्ट है, एपीजे अब्दुल कलाम स्मारक किस स्थान पर बनाया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, रामेश्वरम में बनाया गया है एपीजे अब्दुल कलाम स्मारक। फिलाडेल्फिया किस देश का शहर है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ये अमेरिका के शहर का नाम है। नेक्स्ट है, किस वैज्ञानिक ने खोज की थी कि मलेरिया मच्छरों द्वारा होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है option number C, Ronald Ross ने खोज की थी कि जो मलेरिया है वह मच्छरों के द्वारा होता है। नेक्स्ट है, इनकलाब जिंदाबाद का नारा सबसे पहले किसने दिया? तो इसका करेक्ट आंसर है option number C, Bhagat Singh ने दिया था इनकलाब जिंदाबाद का नारा। नेक्स्ट है, टार्नेडो है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट है, एक अति निम्न दाब केंद्र है टार्नेडो। नेक्स्ट है, वाणिज्यिक बर्फ संयंत्र के लिए सबसे उपयुक्त प्रशीतक है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी अमोनिया प्रतिशत है, जो कि सबसे उपयुक्त है। नेक्स्ट है, कंप्यूटर की बनावट कहलाती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, इसे हार्डवेयर कहा जाता है, भौतिक बनावट को। नेक्स्ट है, प्रसिद्ध नाटक मृच्छकटिका किसने लिखा था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए शूद्रक के द्वारा लिखा गया था मृच्छकटिका नाटक। नेक्स्ट है, झेलम नदी का प्राचीन नाम क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी वितस्ता है, जो झेलम नदी है उसका प्राचीन नाम। नेक्स्ट है, हिमालय की सबसे पूर्वी चोटी कौन सी है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट है, नामचा बरबा है हिमालय की सबसे पूर्वी चोटी। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान में कितनी सूचियां हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी सूचियों की संख्या तीन है। नेक्स्ट है, भारत का एकमात्र राज्य जो केसर का उत्पादन करता है? तो इसका करेक्ट आंसर है option number A Jammu Kashmir राज्य है जो कि केसर का उत्पादन करता है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान पर सबसे अधिक प्रभाव किसका पड़ा है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए भारत सरकार अधिनियम 1935 का सबसे अधिक प्रभाव पड़ा है। नेक्स्ट है, तेरहवीं शताब्दी में द्वैतवाद मत के संस्थापक कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी माधवाचार्य है, जो कि द्वैतवाद मत के संस्थापक है। नेक्स्ट है, विश्व विश्व स्वास्थ्य संगठन ने किस भारतीय अभिनेता को दक्षिणी पूर्वी एशिया का हेपेटाइटिस गुडविल एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो इसका करेक्ट आंसर है option number A Amitabh Bachchan को नियुक्त किया है। नेक्स्ट है, केंद्र सरकार ने सर्व शिक्षा का अभियान के लिए समर्पित किस वेब पोर्टल का शुभारंभ किया है? तो इसका करेक्ट आंसर है option number C Shagun web portal का शुरू किया है। नेक्स्ट है, ई शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए जुलाई 2017 में कितने डिजिटल अभियानों की शुरुआत की गई? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए तीन डिजिटल अभियानों की शुरुआत की गई है। नेक्स्ट है, Hope in a challenged democracy an Indian narrative पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, इस पुस्तक के लेखक अश्विनी कुमार है। नेक्स्ट है, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब हुई? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में हुई थी विजयनगर साम्राज्य की स्थापना। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों का उद्देश्य करते हुए निम्नलिखित में से किस देश का अनुसरण किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, अमेरिका का अनुसरण किया गया है मौलिक अधिकारों में। ने निम्न में से e wallet service company payment bank की शुरुआत की है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, पेटीएम ने शुरू किया है पेमेंट बैंक की। नेक्स्ट है, भारत की राजधानी को कोलकाता से दिल्ली कब लाया गया? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, 1911 के अंदर लाया गया था कोलकाता से दिल्ली भारत की राजधानी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चरक सुश्रुत धन्वंतरी प्राचीन भारत में किस विद्या के विशेषज्ञ थे? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, चिकित्सा के विशेषज्ञ थे चरक, सुश्रुत और धन्वंतरी। नेक्स्ट है, दूध का दही में परिवर्तन किसके द्वारा होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, बिल्कुल करेक्ट है, बैक्टीरिया के द्वारा होता है दूध का दही में परिवर्तन। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान में समवर्ती सूची की प्रेरणा कहाँ से ली गई है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ऑस्ट्रेलिया से ली गई है समवर्ती सूची की प्रेरणा। नेक्स्ट है, पलामू एवं लोहरदगा निम्न में से किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, बॉक्साइट खनिज के लिए फेमस है पलामू और लोहरदगा। नेक्स्ट है, भूमध्य सागर एवं अंटार्कटिक महासागर को जोड़ने वाली जल संधि है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, जिब्राल्टर जल संधि है, जो कि भूमध्य सागर और अंटार्कटिक महासागर को जोड़ती है। नेक्स्ट है, मुंडा जनजाति कहाँ निवास करती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, झारखंड राज्य में निवास करती है मुंडा जनजाति। नेक्स्ट है, भारत का दक्षिणतम स्थान इंदिरा पॉइंट में से कहाँ स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है option number A, Andaman Nicobar द्वीप समूह में स्थित है इंदिरा पॉइंट। नेक्स्ट है, रग्बी फुटबॉल में प्रत्येक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, पंद्रह होती है खिलाड़ियों की संख्या। नेक्स्ट है, सर्प किस वर्ग से संबंधित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, रेप्टिलिया वर्ग से संबंधित है सर्प। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों का विचार लिया गया है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट है, सोवियत संघ से लिया गया है मौलिक कर्तव्यों का विचार। नेक्स्ट है, गोदान किसकी रचना है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, मुंशी प्रेमचंद की रचना है गोदान। नेक्स्ट है, शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए टीच योर चिल्ड्रन कार्यक्रम किस कंपनी द्वारा शुरू किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है option number D, Microsoft company के द्वारा शुरू किया गया है टीच योर चिल्ड्रन कार्यक्रम। नेक्स्ट है, इस्पात और आयरन की वस्तु में जिंक की पतली परत के लेपन का नाम क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, इसे यशद लेपन कहते हैं। जब आयरन और इस्पात की चीज पर जो वस्तु है उस पर जिंक का लेपन किया जाता है। नेक्स्ट है, जब बर्फ पिघलती है तो क्या होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, इसका जो आयतन है वह घट जाता है जब बर्फ पिघल जाती है। नेक्स्ट है, दक्षिण गंगोत्री क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, अंटार्कटिक में स्थापित भारतीय वैज्ञानिक अनुसंधान केंद्र है दक्षिण गंगोत्री। नेक्स्ट है, कंप्यूटर भाषा में फीड किया जाने वाला डेटा कहलाता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, इसे इनपुट डेटा कहते हैं जो कि कंप्यूटर में फीड किया जाता है। नेक्स्ट है, मक्के की खेती की जा रही है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट है, जो खरीफ के मौसम में जो फसल बोई जाती है उसमें की जाती है मक्के की खेती। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान में सम्मिलित संसदीय व्यवस्था किस देश से ग्रहण की गई है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ब्रिटेन से ग्रहण की गई है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान सभा की संघीय शक्ति समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो इसका करेक्ट आंसर है option number A, Pandit Jawaharlal Nehru थे संघीय शक्ति समिति के अध्यक्ष। नेक्स्ट है, भारतीय संसद के कितने सदन हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, दो सदन होते हैं, लोकसभा और राज्यसभा भारतीय संसद के। नेक्स्ट है, प्राकृतिक कोलाइड कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, रक्त है, जो कि प्राकृतिक कोलाइड का उदाहरण है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा एक सबसे कम वर्षा प्राप्त करता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट है, जो लेह स्थान है वहां पर सबसे कम वर्षा होती है पूरे भारत में। नेक्स्ट है, किस शहर में पहली भारत इंडोनेशिया ऊर्जा फोरम आयोजित हुई? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, जकार्ता में आयोजित हुई थी। ने पृथ्वी पर सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाले धातु तत्व है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, एल्यूमिनियम है, जो कि सबसे ज़्यादा पाई जाती है पृथ्वी पर। नेक्स्ट है, साबरमती नदी किस शहर के किनारे बहती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, अहमदाबाद शहर के किनारे बहती है साबरमती नदी। ने 2017 में भारतीय राष्ट्रपति के चुनाव में जनसंख्या आंकड़ों का आधार वर्ष क्या था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, 1971 था। नेक्स्ट है, क्लोरोफिल अणु में निम्न में से क्या मौजूद होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, मैग्नीशियम अणु उपस्थित होता है क्लोरोफिल अणु में। नेक्स्ट है, अलमाटी बांध किस नदी पर स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, कृष्णा नदी पर स्थित है अलमाटी बांध। नेक्स्ट है, नैसर्गिक रबर किसका बहुलक है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, आइसोप्रीन का बहुलक है नैसर्गिक रबर। नेक्स्ट है, वी आकार की घाटी कौन बनाती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, नदी बनाती है वी आकार की घाटी। नेक्स्ट है, कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, श्लेडेन और श्वान ने किया था कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन। आईजीआर रडार फाइव का प्रक्षेपण किया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, जापान ने किया है आईजीएस रडार फाइव का प्रक्षेपण। क्वेश्चन है, तानसेन का मूल नाम क्या था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, रामतनु पांडे था तानसेन का मूल नाम। नेक्स्ट है, आज़ाद हिंद फौज से कौन संबंधित नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, जो आर सी दत्त है वह संबंधित नहीं है आज़ाद हिंद फौज से। इसके अलावा सुभाष चंद्र बोस और रास बिहारी बोस, जनरल मोहन सिंह, ये तीनों ही आज़ाद हिंद फौज से संबंधित व्यक्ति है। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, नीदरलैंड के द हेग स्थान पर स्थित है अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय का मुख्यालय। नेक्स्ट है, खिलाफत आंदोलन का आरंभ किया था। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, अली बंधुओं ने शुरू किया था खिलाफत आंदोलन का। नेक्स्ट है, जब दो हल्के नाभिक मिलकर भारी नाभिक का निर्माण करते हैं तो इस प्रक्रिया को कहते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, इसे नाभिकीय संलयन की अभिक्रिया कहते हैं। नेक्स्ट है, सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ऋग्वेद है सबसे प्राचीन वेद का नाम। नेक्स्ट है, साल्ट लेक स्टेडियम कहाँ स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, कोलकाता शहर में स्थित है साल्ट लेक स्टेडियम। नेक्स्ट है, पाकिस्तान के प्रधानमंत्री नवाज शरीफ ने किस केस में न्यायालय का फैसला आने के बाद इस्तीफा दिया है? तो इसका करेक्ट आंसर है option number B, Panama case में फैसला आने के बाद में इस्तीफा दिया था प्रधानमंत्री नवाज शरीफ ने। नेक्स्ट है, मैत्री भारत तथा देश के मध्य संयुक्त सेना का अभ्यास है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, भारत और थाईलैंड देश के मध्य संयुक्त सेना का अभ्यास है जिसका नाम है मैत्री। नेक्स्ट है, कंप्यूटर के संदर्भ में एएलयू का तात्पर्य है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ए का मतलब होता है अर्थमेटिक, एल का मतलब होता है लॉजिक, यू का मतलब होता है यूनिट। तो एएलयू की फुल फॉर्म हो गई अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट। नेक्स्ट है, मैथिली भाषा मुख्य रूप से किस राज्य में बोली जाती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, बिहार राज्य में बोली जाती है मैथिली भाषा मुख्य रूप से।